हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रवीश, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और आज हम बात करेंगे Pakistan की। जी हाँ, क्योंकि इंग्लैंड ने भी अब Pakistan जाने से मना कर दिया है, तो ये Pakistan के लिए काफ़ी फजीहत की बात है, काफ़ी उनकी इंसल्ट भी हो गई है इससे, क्योंकि इंग्लैंड के बारे में कहा जा रहा था कि वो वहाँ पे खेलने जा सकते हैं, उनकी विमेंस की टीम को भी वहाँ पे जाना था, मेंस टीम को भी वहाँ पे जाना था, लेकिन अब उन्होंने अपना दौरा कॉल्ड ऑफ कर दिया है। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों कि कुछ ही दिनों पहले New Zealand ने भी अपना दौरा कॉल्ड ऑफ कर दिया था। New Zealand की टीम तो इनफैक्ट अट्ठारह सालों के बाद Pakistan पहुंची थी, वहां उनको मैचेस खेलने थे, लेकिन मैच के ही दिन उन्होंने अचानक से टूर को कैंसिल कर दिया। Pakistan के जो प्रधानमंत्री हैं इमरान खान, उन्होंने New Zealand के अपने काउंटर पार्ट से बात भी की, लेकिन उन्होंने भी साफ इनकार कर दिया और जो New Zealand की टीम थी वो वहां रवाना हो गई। इसको लेकर Pakistan के खिलाड़ी काफ़ी नाराज आए, लेकिन अब इंग्लैंड ने भी अपना दौरा जो है वो कैंसिल कर दिया और उनका कहना है कि वो Pakistan नहीं जाएंगे, ना ही वो अपनी टीमों को वहां पर भेजेंगे। दोस्तों, इस सब के पीछे सबसे बड़ी वजह क्या है वो आज मैं आपको बताने वाला हूं। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि New Zealand की टीम 18 साल के बाद Pakistan पहुंची थी और वहां पर उनको मैचेस भी खेलने थे, प्लेयर्स भी वहां पे ट्रेनिंग कर रहे थे, लेकिन फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि New Zealand की टीम को वहां से जाना पड़ गया। और सबसे बड़ी बात यह है कि सिक्योरिटी थ्रेट्स ज़रूर थे वहां पर, लेकिन एक्चुअल में हुआ क्या था दोस्तों? जैसा कि आप जानते हैं कि Pakistan एक टेररिस्ट की पनाहगाह है, वहां पे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, जिसकी वजह से कोई भी टीम वहां पे सेफ फील नहीं करती है। उनको सिक्योरिटी का बहुत ज़्यादा भरोसा दिया जाता है, तभी कोई टीम वहां पर जाती है। लेकिन जो टीम वहां पर थी, जो टीम वहां पे ट्रेनिंग कर रही थी, जिस टीम को मैच खेलना था, अचानक उसको ऐसी क्या खबर मिली कि उनको वहां से मूव करना पड़ा और दौरे को कैंसिल करना पड़ा। इसके पीछे दोस्तों सबसे बड़ी वजह Five Eyes. जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना, Five Eyes की मैं बात कर रहा हूं। ये एक खुफिया संगठन है जिसमें अमेरिका, ब्रिटेन, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और New Zealand शामिल हैं। और ये पांचों जो कंट्रीज हैं, इनके जो एजेंट्स हैं वो अपनी एक रिपोर्ट तैयार करते हैं सिक्योरिटी को लेकर, और उनकी ही रिपोर्ट के आधार पर New Zealand ने जो टूर था उसको कैंसिल करने का फैसला किया। खबर दोस्तों ये है कि Five Eyes ने New Zealand के सिक्योरिटी ऑफिशियल्स को ये बात बताई थी कि जब New Zealand की टीम Pakistan के साथ मैच खेलने के बाद स्टेडियम से जा रही होगी तब उन पर हमला हो सकता है। जी हाँ, उनके ऊपर हमला हो सकता है, ये रिपोर्ट आई थी। और इसलिए Five Eyes के जो एजेंट थे उन्होंने साफ तौर पर कह दिया था New Zealand को कि अब आपके लिए Pakistan में टिकना मुनासिब नहीं होगा। तो उनकी सलाह को ही मानते हुए दोस्तों, Five Eyes की सलाह को मानते हुए New Zealand ने अपना दौरा कॉल्ड ऑफ कर दिया और फिर वो वहां से चले गए। अब इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि Five Eyes एक बहुत बड़ा खुफिया संगठन है जिसमें इतने सारे देश देश इन्वॉल्व हैं। मांग हो रही है कि भारत को भी इसमें इन्वॉल्व किया जाए और अगर भारत भी इसमें इन्वॉल्व हो जाता है तो ये जो Pakistan है उसको एक्सपोज करने में काफ़ी मदद मिलेगी। साथ ही साथ जो टेररिस्ट जो हमले होते हैं उनको भी डिटेक्ट करने में मदद मिलेगी और सिक्योरिटी के लिहाज से बेहद सही रहेगा। अब देखना है भारत इसमें अपना क्या रुख अपनाता है। लेकिन दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि Five Eyes की रिपोर्ट के आधार पर ही ये बात सामने आई थी कि New Zealand की टीम जब मैच खेल के आएगी तो उनके काफिले पर हमला हो सकता है, जिसको of course New Zealand cricket board and New Zealand के सिक्योरिटी ऑफिशियल्स ने बहुत सीरियसली लिया, जो कि लिया भी जाना था, और इसलिए उन्होंने दौरे को कॉल्ड ऑफ कर दिया। इसका रिपरकशन ये रहा कि इंग्लैंड की टीम को भी वहाँ पे जाना था, मेंस एंड वुमेन्स टीम को, और उन्होंने भी अपना नाम जो है वापस ले लिया है। तो Pakistan की दोस्तों काफ़ी फजीहत हो रही है, लेकिन Pakistan को ये समझना चाहिए कि अगर टेररिस्ट एक्टिविटी उनकी लैंड से बंद नहीं होगी तो फिर वहाँ पर स्पोर्टिंग एक्टिविटी को चालू रखना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। आपकी क्या राय है? कॉमेंट सेक्शन पर जाकर कॉमेंट ज़रूर करें।